नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आज इस वीडियो में हम आपसे बात करने वाले हैं एक बहुत ही कॉमन इन्फेक्शन के बारे में which is called as UTI यानी urinary tract infection या पेशाब का इन्फेक्शन। अब देखिए, ये इतना कॉमन है कि लगभग हर दूसरी महिला को हर दूसरे दिन एक urinary tract infection इंडिया के अंदर या UTI infection इंडिया में होता रहता है। ये इतना ही कॉमन है कि लगभग मान के चलें हर महिला हर महीने कभी ना कभी इस इन्फेक्शन से ज़रूर जूझती है। इसलिए इसके कंसेप्ट्स को क्लियर करना बहुत ज़रूरी है। आपको पता होना चाहिए कि ये इन्फेक्शन आपको कितना खतरा दे सकता है, इससे कितनी परेशानी हो सकती है और क्या सही तरीका है इस इन्फेक्शन से दूरी बना के रखने का। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। रिक्वेस्ट सिर्फ इतनी सी है कि अगर आपको वीडियो समझ में आएगी तो मुझे सिर्फ एक थम्स अप दीजिएगा और वीडियो को जनहित में लोगों तक शेयर कीजिएगा। तो चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं क्या होता है urinary tract infection. अब देखिए, UTI मतलब urinary tract infection, पेशाब के पूरे रास्ते में कहीं भी अगर इन्फेक्शन होता है तो हम उसे UTI बोलते हैं। तो कहाँ कहाँ हो सकता है ये इन्फेक्शन? अब देखिए, इस आप इस डायग्राम में देख सकते हैं कि पूरा यूरिनरी ट्रैक्ट, इसके अंदर कहीं पे भी इन्फेक्शन हो तो उसे हम बोलेंगे UTI. अब ये इन्फेक्शन कैसे हो सकता है? देखिए, इस, इस इन्फेक्शन के लिए बेसिकली बैक्टीरिया जिम्मेदार होते हैं। कौन से? ई कोलाई बैक्टीरिया सबसे ज़्यादा कॉमन है, उसके बाद स्टेफाइलोकोकस बैक्टीरिया और उसके बाद जो हमारा क्लेबसिएला बैक्टीरिया होता है ये। तो बेसिकली ये जो तीन तरह के बैक्टीरिया होते हैं इनमें भी ई कोलाई सबसे कॉमन है। ई कोलाई कौन सा बैक्टीरिया है? ये बैक्टीरिया हमारी आंतों में मिलता है, इसे हम अच्छा बैक्टीरिया बोलते हैं। ये हमारे पाचन तंत्र के लिए, डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए एक बहुत ही अच्छा बैक्टीरिया साबित होता है। लेकिन जब यही बैक्टीरिया स्टूल्स के थ्रू हमारी आंतों से निकलकर किसी भी रास्ते हमारे पेशाब के ट्रैक्ट में या यूरिनरी ट्रैक्ट में जब ये एंटर कर जाता है तब ये UTI या urinary tract infection पैदा करता है। अब ये कहाँ कहाँ पर हो सकता है इन्फेक्शन, ये समझिए। अगर ये इन्फेक्शन आपके पेशाब की नली में होता है यानी यूरेथ्रा में होता है तो उसे हम यूरेथ्राइटिस बोलते हैं। अगर ये ब्लैडर में होता है तो इसे हम सिस्टाइटिस बोलते हैं। अगर ये किडनी में होता है तो इसे हम पाइलोनेफ्राइटिस बोलते हैं। तो इस तरह ये पूरे एरिया में कहीं पे भी इन्फेक्शन हो सकता है। अब जो हमारे यूरेटर्स हैं वहाँ पे भी इन्फेक्शन होता है, पर ये एक्सट्रीमली रेयर होता है। अब समझिए ये इन्फेक्शन कैसे होता है, मतलब एक आंतों का बैक्टीरिया कैसे आपकी पेशाब की नली में को इन्फेक्ट कर सकता है, ये समझना ज़रूरी है ताकि आप इससे बचाव कर पाएँ। अब देखिए, जब आप कहीं पे भी, जब आप मोशन करने जाते हैं, पॉटी करने या स्टूल, स्टूल के लिए जाते हैं, डेफिकेशन के लिए जाते हैं, तब क्या होता है कि हम अगर हल्की सी भी अनहाइजेनिक स्टेट में होंगे तो हमारे एनल एरिया यानी हमारे लेट्रिन वाली जगह या फिर जो डेफिकेशन वाला एरिया है वहाँ से ये बैक्टीरिया किसी भी सरफेस पर जाकर चिपक जाता है।
और फिर उसी सरफेस से ये जो इन्फेक्शन है हमारी पेशाब की नली के अंदर आ जाता है। इसके अलावा सेक्सुअल कॉन्टैक्ट के दौरान ये इन्फेक्शन ज़्यादा होता है। अब फीमेल्स में इन्फेक्शन कब होगा? फीमेल्स में इन्फेक्शन तब होगा जब आप एक अनहाइजेनिक जो है यूरिन कहीं पे भी पेशाब करने के लिए गए, किसी भी टॉयलेट के अंदर गए, वो अनहाइजेनिक था, बहुत ही कॉमन होता है वहाँ से इन्फेक्शन होना। अब जब आप सेक्सुअल कॉन्टैक्ट में आते हैं तब मेल से फीमेल को हो सकता है और फीमेल से मेल को हो सकता है। यानी अगर मेल्स ने अपना जो सेक्सुअल ऑर्गन है, जो पेनिस है, अगर उसकी सफाई प्रॉपरली नहीं करी है, हाइजीन मेंटेन नहीं करी है, तो उनके थ्रू फीमेल्स में हो सकता है। और फीमेल्स के अगर जो यूरेथ्रल ओपनिंग है उसके पास में अगर ये इन्फेक्शन है, तो क्योंकि वजाइनल ओपनिंग भी वहीं होती है, तो ये इन्फेक्शन वहाँ से मेल्स में भी ट्रांसफ़र हो सकता है। तो ये दो बहुत ही कॉमन तरीके हैं UTI इन्फेक्शन होने के। अब हम बात करते हैं क्या-क्या सिम्टम्स आते हैं, कैसे पता चलेगा कि आपको UTI है। वैसे तो मैक्सिमम फीमेल्स जो इस वीडियो को देख रही हैं उन्हें पता ही होगा, लेकिन मैं फिर भी बता देता हूँ। देखिए, अगर आपके ब्लैडर एरिया में इन्फेक्शन हुआ है, यानी पेशाब की थैली में इन्फेक्शन हुआ है या यूरेथ्रल ओपनिंग से इन्फेक्शन हुआ है, तो वहाँ पर क्या होगा, आपको ठंड लगेगी, हल्की सी, बहुत ज़्यादा नहीं लगेगी, हल्का से शिवरिंग सी महसूस हो सकती है। उसके संग में लो ग्रेड फीवर आ सकता है, शरीर में दर्द हो सकता है, पेशाब बार बार आ सकती है, पेशाब करने में दर्द हो सकता है, पेशाब के साथ में आपको इरिटेशन हो सकती है, पेशाब वाली जगह पे खुजली हो सकती है। अगर यही इन्फेक्शन आपके ब्लैडर से किडनी में पहुंच जाएगा तो यहीं पे जो माइल्ड फीवर है, जो कि लगभग सौ हंड्रेड डिग्री फ़ारेनहाइट के आसपास रहता है, वो फ़ौरन 101 डिग्री या 101.5 डिग्री तक पहुंच सकता है और उसके साथ में अच्छी वाली ठंड लगती है पेशेंट को। तो जैसे जैसे बैक्टीरियल लोड बढ़ेगा, फीवर भी बढ़ेगा और साथ में जो ठंड लगती है, राइगर जिसे हम चिल्स बोलते हैं, ये भी बहुत ज़्यादा होता है। तो UTI इन्फेक्शन की एक बहुत ही कॉमन प्रेजेंटेशन है कि फीवर विद चिल्स, मतलब मान के चलो UTI इन्फेक्शन ज़रूर हो सकता है। ये डिफरेंशियल डायग्नोसिस है, ठीक। अब इसके बाद शरीर में दर्द, शरीर में टूटन, हाथ पैर का ऐंठना, पेशाब करने में दिक्कत, पेशाब में जलन, बार बार पेशाब आना, जब पेशाब करने जाएंगे तो पेशाब पूरी करने के बाद भी थोड़ी हो सकता है थोड़ी सी यूरिन रुक जाए, फिर वो दोबारा से आए, आपसे यूरिन कंट्रोल नहीं होगी, इसलिए कंट्रोल नहीं होगी, पेन बहुत ज़्यादा हो रहा होगा, इचिंग हो रही होगी, इरिटेशन हो रहा होगा और इसके साथ में आपको और भी सिम्टम्स हो सकते हैं। तो ये जो बेसिक सिम्टम्स मैंने बताए हैं, ये सारे सिम्टम्स कभी ना कभी आपको महसूस UTI इन्फेक्शन में ज़रूर होंगे। अब मेल्स में भी ऐसा ही होता है, लेकिन मेल्स में जो राइगर होता है, जो चिल्स होती हैं, वो बहुत ज़्यादा नहीं आती। तो अब हम बात करेंगे कौन सा इन्वेस्टिगेशन कराना चाहिए। अब सपोज करिए आप अगर कहीं कभी भी आपको ऐसे सिम्टम आते हैं तो सबसे पहले आपको दो टेस्ट कराने चाहिए, that is CBC with ESR. CBC with ESR कराना बहुत ज़रूरी है और अगर आप फीमेल हैं और आपको मेंस्ट्रुएशन रेगुलरली होता है तो आपको सीबीसी विद करेक्टेड ईएसआर कराना चाहिए। दूसरा, अब ये इसमें यूरिन एनालिसिस या फिर यूरिन रूटीन माइक्रोस्कोपी का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, जिसमें हम सुबह सुबह की पहली पेशाब देते हैं। तो ये दो टेस्ट मैंडेटरी होते हैं। इसके बाद अगर यूरिन आरएम के अंदर नंबर ऑफ पस सेल्स ज़्यादा आ रहे हैं, नंबर ऑफ एपिथेलियल ज़्यादा आ रहे हैं, आरबीसी आ रहे हैं, से क्रिस्टल्स आ रहे हैं, या फिर किसी और तरह के इन्फेक्शन को महसूस हो रहा है, वहाँ पर टर्बिडिटी टर्बिडिटी ज़्यादा है, स्पेसिफिक ग्रेविटी ज़्यादा है, यूरिन बहुत ज़्यादा फाउल स्मेलिंग हो रही है, तो ये सारी चीज़ें जो है वहाँ पर काउंट होती हैं। इसी के हिसाब से हम फिर आगे फर्दर सोचते हैं कि पेशेंट में क्या इन्वेस्टिगेशन करानी है। इसमें यूरिन कल्चर बहुत कॉमनली किया जाता है जो एलोपैथिक डॉक्टर्स कराते हैं, पर यूरिन आरएम कब कब कराना चाहिए, कितनी फ्रिक्वेंसी में, ये समझिए। अगर आपको UTI हुआ है तो हर चौथे दिन यानी तीन दिन के बाद, 72 आवर्स के बाद आपको अपना यूरिन आरएम ज़रूर कराना चाहिए ताकि आपको अपनी प्रोग्रेस पता चलती रहे। इसके अलावा टेस्ट की बहुत लंबी लिस्ट है, पर डिपेंड करता है पेशेंट टू पेशेंट कि भाई क्या क्या हो रहा है, जिसमें एक्सरेज भी होते हैं, एक्सरे आईबीपी भी होता है, अल्ट्रासाउंड भी होता है, सिस्टोस्कोपी भी होती है, मल्टीपल टेस्ट होते हैं, लेकिन इतने की ज़रूरत नहीं है। आप सिर्फ इतना समझिए, CBC with corrected ESR and urine RM, ये दो टेस्ट मैंडेटरी हैं। ठीक, अब हम बात करेंगे होम रेमेडीज़ की, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। होम रेमेडीज़ या फिर ऐसा बात करिए प्रिवेंशन, कैसे आप खुद को प्रिवेंट कर सकते हैं UTI से। अब देखिए, UTI से प्रिवेंट करने के जो मैंने कॉज बताए थे तो वही कॉज का निवारण कर लीजिए तो UTI नहीं होगा। कैसे? सेक्सुअल इंटरकोर्स हाइजीनिकली करिए, हाइजीन मेंटेन करिए, दोनों पार्टनर मेल और फीमेल अपनी अपनी हाइजीन मेंटेन करें तो दोनों को ही इन्फेक्शन होने का खतरा कम रहेगा। दूसरा, जो आपका यूरिनल एरिया है, जो आपका टॉयलेट है, उसको हमेशा प्रॉपरली क्लीन रखिए। जितना आप वहाँ पर उसे उसकी क्लीननेस रखेंगे उतना कम चांसेस रहेंगे आपको UTI होने के। तीसरा, पानी, पानी की इतना बड़ा रोल है जो UTI के अंदर कि आपको ज़रूरी नहीं है बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में पानी पीना है, ज़रूरी है मल्टीपल इंटरवल्स पर, यानी हर घंटे के हिसाब से पानी पीना है, ताकि आपका ब्लैडर जब पेशाब उसमें भर जाए तो उसकी प्रॉपरली बार बार एम्प्टिंग होती रहे। जितनी बार आपका ब्लैडर खाली होगा उतने ही कम चांसेस रहेंगे बैक्टीरिया को ग्रो करने के। अब ऐसा समझिए कि भाई एक छोटा सा बाउल है जिसमें बैक्टीरिया ग्रो कर रहा है, तो जितनी बार उसमें से पानी निकलता रहेगा बैक्टीरिया निकलता रहेगा। तो जब बैक्टीरियल कॉलोनी नहीं बनेगी तो फिर आपको फर्दर इन्फेक्शन होने का खतरा कम से कम रहेगा। अब कहते हैं कि क्रैनबेरी जूस बहुत अच्छा होता है। अरे भाई, क्रैनबेरी जूस हिंदुस्तान में कहाँ मिलता है, कितनी बार मिलता है आपको क्रैनबेरी जूस, आप ये बताएं कितने लोग अफोर्ड कर सकते हैं। इसलिए ये बातें साइड में रखिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपको जूसेस की रिक्वायरमेंट है, स्पेशली विटामिन सी जिनमें हो, जैसे मौसमी का जूस आप ले सकते हैं, अनानास का जूस आप ले सकते हैं, आप अनार का जूस ले सकते हैं, आप एप्पल का भी जूस ले सकते हैं।
इस तरह से ये सारे जूसेस आप ले सकते हैं। जूसेस के संग में मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि काला नमक जिसमें मैग्नीशियम और फास्फोरस होता है वो आपको ज़रूर चाहिए। आप नारियल पानी ज़रूर पीजिए। और जो ये वाला इंटेक है जूसेस का, नारियल पानी का, ये कम से कम कोशिश करिए एक दिन में 600 ml यानी दो ग्लास से लेकर तीन ग्लास तक यानी 900 ml तक आपका होना चाहिए। इससे आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। इसके अलावा जो हमारे इंटीमेट एरियाज़ हैं वहाँ के लिए इंटीमेट वॉशेज़ मार्केट में ऑलरेडी आते हैं। सपोज करिए आप एक गांव में रहते हैं जहाँ इंटीमेट वॉशेज़ अवेलेबल नहीं है, तो क्या करेंगे, सिर्फ नॉर्मल जो सोप आते हैं, जो ग्लिसरीन सोप्स आते हैं, जैसे पियर्स, पियर्स एक ग्लिसरीन सोप है, उसका पीएच हमेशा कम रहता है, तो आप इस तरह के साबुन से अपने इंटीमेट एरियाज़ को क्लीन कर सकते हैं। इससे आपको एक तो इरिटेशन नहीं होगी और यूरिनरी इन्फेक्शन बार बार नहीं होगा। तो ये कुछ होम रेमेडीज़ थी जो कि हिंदुस्तानी फीमेल्स को या मेल्स को ध्यान रखनी चाहिए फॉर UTI. अब अगर बात करें दवाइयों की, भाई कौन सी दवा लेनी चाहिए, तो देखिए एलोपैथिक डॉक्टर्स क्या करते हैं UTI इन्फेक्शन के लिए, एज जैसा कि हमेशा होता है एंटीबायोटिक्स देते हैं, फीवर आती है तो आपको जो है एनाल्जेसिक देते हैं, एंटीबायोटिक्स देते हैं। तो अगर आप मुझसे पूछेंगे कि मुझे एक दवा बता दो जो मुझे किसी भी तरह का UTI हो, किसी को भी UTI हो, उसमें कुछ हद तक मेरे को आराम दे और मैं घर में हमेशा रखूं तो मेरी हमेशा मदद करे, तो एक सिंगल होम्योपैथिक रेमेडी है कैंथरिस। आप चाहें आप उसे मदर टिंचर क्यू फॉर्म में रखिए, चाहे आप थर्टी के फॉर्म में रखिए। अगर आपको लगता है मुझे UTI बार बार होने का खतरा रहता है तो आप कैंथरिस थर्टी दिन में दो बार के हिसाब से रेगुलर ले सकते हैं, या फिर आप दिन में एक बार भी ले सकते हैं। इसके अलावा कैंथरिस क्यू भी आप ले सकते हैं अगर अवेलेबल हो, वो भी दिन में दो बार के हिसाब से आप रेगुलर लीजिए। और जब आपको UTI हो तो इसकी फ्रीक्वेंसी बढ़ा दीजिए। जब UTI होने पर आप कैंथरिस थर्टी दिन में पाँच बार तक ले सकते हैं, छः बार तक, यानी टू आवरली इंटरवल से लेकर थ्री आवरली इंटरवल तक ले सकते हैं जब आपको UTI बना हुआ है। और उसके बाद आप सिमिलरली कैंथरिस क्यू या कैंथरिस थर्टी दोनों को इसी तरह इस्तेमाल कर सकते हैं। तो I hope कि इस वीडियो के अंदर मैंने आपको जो जानकारी दी है in regard to UTI and in regard to home remedies, आपको मेरी बात समझ में आई होगी। और मैं आशा करता हूं कि आप इस वीडियो को एक थम्स अप ज़रूर देंगे, जनहित में लोगों तक शेयर करेंगे। मेरी तरफ से नमस्कार, thank you.